हज़ार शिक्षक भर्ती में अड़सठ सौ सीट मामले पर नियुक्ति का आदेश कब तक? आज के न्यूज़पेपरों में कुछ चीज़ें प्रकाशित हुई हैं जो आपके बीच में रखेंगे। अड़सठ सौ पाँच शिक्षक भर्ती में धरना प्रदर्शन जो है अभ्यर्थियों का निरंतर जारी है, उस पर बातचीत करेंगे। नई शिक्षक भर्ती नहीं होगी। पेट परीक्षा में बसों का इंतजाम कर रहा है प्रशासन, इसके बारे में भी हम अपडेट देंगे। तो चलिए सीधा चलते हैं खबर की तरफ। सीधा उनहत्तर हज़ार से शुरू करेंगे। आरक्षित वर्ग के अड़सठ सौ शिक्षकों को नौ माह बाद भी नियुक्ति नहीं। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में आरक्षण की गड़बड़ी से हो गए थे बाहर। आइए यहाँ से हम समझते हैं कि आज न्यूज़पेपरों के माध्यम से क्या प्रकाशित हुआ है। बेसिक शिक्षा की उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में आरक्षण की गड़बड़ी से बाहर हुए अड़सठ सौ अभ्यर्थियों का चयन तो अलग से किया गया, लेकिन नियुक्ति करीब दो नौ महीने बाद भी नहीं मिल सकी। पिछले दिनों बेसिक शिक्षा परिषद सचिव ने इस भर्ती के रिक्त पदों का ब्यौरा जुटाने के लिए बेसिक शिक्षा अधिकारियों को पत्र लिखा था ताकि रिक्त पदों पर यहाँ नियुक्तियाँ जो है वो कर दी जाए, लेकिन उतने पद रिक्त नहीं मिले। अब मामले में तेरह अक्टूबर को हाई कोर्ट में सुनवाई है। आरक्षण में गड़बड़ी के कारण बाहर हुए आरक्षित वर्ग के अड़सठ सौ अभ्यर्थियों की चयन सूची जनवरी में जारी हुई थी। तब से ये अभ्यर्थी नियुक्ति पाने के लिए निदेशालय से लेकर प्रशासन और जनप्रतिनिधियों के चक्कर लगा रहे हैं, लेकिन सिवाय आश्वासन के कुछ हाथ नहीं लगा। मामले में अभ्यर्थियों ने हाई कोर्ट का भी दरवाज़ा खटखटाया है। हाई कोर्ट मामले में स्पेशल बेंच बनाकर सुनवाई कर रही है। आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थी लक्ष्मीकांत यादव ने बताया कि बेसिक शिक्षा परिषद सचिव को इस भर्ती में अड़सठ सौ पद रिक्त नहीं मिले, इस कारण नियुक्ति में समस्या आ रही है। कोर्ट ने पूछा है कि जब अभ्यर्थियों का चयन किया गया है तो नियुक्ति कैसे देंगे। इधर इस मामले में कई मुकदमे भी हो चुके हैं, इसलिए सरकार नियुक्ति देकर विवाद को समाप्त करने की कोशिश में जुटी हुई है। मुख्यमंत्री संशोधित ज्ञापन जो है खेल मंत्री को दिया। शिक्षक भर्ती में आरक्षण श्रेणी के चयनित अड़सठ सौ अभ्यर्थियों ने मुख्यमंत्री के प्रयागराज आने पर उन्हें ज्ञापन देने की कोशिश की। मुलाकात नहीं होने पर लक्ष्मीकांत यादव, मनोज सिंह, हरीश मौर्य, अनु पटेल आदि ने सीएम को संबोधित संबोधित ज्ञापन खेल मंत्री गिरीश यादव, विधायक सिद्धार्थ नगर एमएलसी सुरेंद्र चौधरी को सौंपा। कहा कि चयन होने के बावजूद नियुक्ति नहीं मिलने से मानसिक तनाव में झेल रहे हैं ये अभ्यर्थी। तो इसके अलावा और भी न्यूज़ पेपर यहाँ देखिए, इन न्यूज़ पेपरों के माध्यम से भी चीज़ों को प्रकाशित किया गया है। अड़सठ सौ शिक्षकों की नियुक्तियाँ उलझी, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती आरक्षण की गड़बड़ी से हुए थे अभ्यर्थी बाहर। तो कुछ न्यूज़ पेपरों द्वारा जो है इसको कवरेज किया गया है। चलते हैं अगली खबर की तरफ। चलिए पीईटी एग्ज़ाम का हालचाल ले लेते हैं। पीईटी में शामिल होने वालों के लिए बस और ट्रेनों की व्यवस्था, इसमें क्या कहा गया है आइए बात करते हैं।
समूह क ख ग ग के पदों पर भर्ती के लिए 15 और 16 अक्टूबर को आयोजित होने वाली प्रारंभिक अर्हता परीक्षा पीईटी में शामिल होने वालों के लिए बसों और ट्रेनों की व्यवस्था कराई जाएगी। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने सचिव अवनीश सक्सेना ने इस संबंध में शुक्रवार को परिवहन निगम और रेलवे को पत्र लिखा है। उन्होंने कहा है कि ट्रेनों और बसों में जरूरी इंतजाम किए जाए, ज़रूरत के आधार पर अतिरिक्त बसें चलाई जाए और ट्रेनों की व्यवस्था भी की जाए। अब समझ में ये नहीं आ रहा है कि किराए का क्या रेशियो होगा, क्या ऐसे अभ्यर्थियों का किराया लगेगा कि जो पेट का जो प्रवेश पत्र है वही दे करके काम चला जाएगा। हालांकि इस पर किसी प्रकार का अभी तक जानकारी नहीं मिल पाई है। इधर अमर उजाला अमर उजाला ब्यूरो की तरफ से शिक्षा मंत्री के आवास के बाहर अभ्यर्थियों का प्रदर्शन जारी है। ये अड़सठ पाँच सौ के अभ्यर्थी हैं। उत्तर प्रदेश में अड़सठ पाँच सौ सहायक शिक्षक भर्ती 2018 में पाँच फीसदी छूट से वंचित पिछड़ी जात, दिव्यांग, भूतपूर्व सैनिक, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रित अभ्यर्थियों ने बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री संदीप संदीप सिंह के आवास का बाहर आवास का बाहर बाहर प्रदर्शन किया। प्रदर्शनकारियों ने बताया कि अड़सठ पाँच सौ सहायक शिक्षक भर्ती के 9 जनवरी 2018 के शासनादेश में दिव्यांग सहित अन्य को आरक्षित वर्ग में न रखकर अनारक्षित वर्ग के साथ रख दिया गया है, जिससे यह सभी आरक्षित वर्ग से वंचित हो गए। इस पर शिकायत हुई तो इसका संज्ञान राज्य व राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग ने लिया। आयोग से संबंधित विभाग को फटकार लगाते हुए पंद्रह दिन में आरक्षित वर्ग के निबमन वर्गों को उत्तीर्ण अंक में पाँच फीसदी की छूट प्रदान करके आयोग की संस्तुति का पालन करो, यह आदेश दिया, लेकिन आज तक ऐसा नहीं हुआ। प्रदर्शन में शिवबीर सिंह, भूपेन्द्र चौधरी, ललित चौधरी, महाराज सिंह, कामा यादव, गामा यादव होगा यहाँ पे, राहुल, विजयेंद्र लोधी, नसीम सहित अन्य सैकड़ों अभ्यर्थी मौजूद रहे। तो ये पिक्चर्स इसमें जो हमारे दिव्यांग भाई हैं वो भी मौजूद हैं, लेकिन अभी तक सरकार जो है आदेश के बाद भी इस पर किसी भी प्रकार का कोई काम नहीं करी है। चलिए अगर नई शिक्षक भर्ती की बात करें तो कल से आपने देखा होगा कि अब प्राथमिक विद्यालयों में को गोद लेंगे और सुधारेंगे निजी स्कूल। अगर कोई प्राइवेट विद्यालय किसी सरकारी विद्यालय को लेगा तो आप ये समझ सकते हैं तो उसका तो पठन पाठन कार्य हो गया, शिक्षक मिल गए, तो भाई नई शिक्षक भर्ती कहाँ से आएगी, मेरे तो यही नहीं समझ में आ रहा। खैर इस प्रकरण को आज देखते हैं फिर से, क्योंकि न्यूज़पेपर में छपा है, देखते हैं क्या कुछ छप के आया है। प्रदेश के प्राथमिक विद्यालयों व उच्च प्राथमिक विद्यालयों को अब पास के निजी स्कूल, सरकारी सहायता प्राप्त स्कूल, डिग्री कॉलेज और विश्वविद्यालय द्वारा गोद लिया जाएगा। गोद लेकर इन विद्यालयों की गुणवत्ता परक शिक्षा की व्यवस्था और नौ प्रयोगों को लागू कर बेहतर ढंग से सुधार सुधार किया जाएगा। पाँच किलोमीटर से आठ किलोमीटर तक के दायरे में आने वाले शिक्षण संस्थानों द्वारा इन्हें गोद लेकर गाइड की भूमिका और गुणवत्ता बढ़ाने के लिए सभी जरूरी उपाय किए जाएंगे। प्रमुख सचिव बेसिक शिक्षा दीपक कुमार की ओर से इस संबंध में दिशा निर्देश जारी कर दिया गया है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत प्राथमिक विद्यालयों व उच्च प्राथमिक विद्यालयों को विभिन्न संस्थानों, शिक्षण संस्थाओं से आपस में जो है जोड़ा जाएगा। फिलहाल ये रहे आज की कुछ खबर, और ये खबर नई शिक्षक भर्ती के रास्ते में एक बहुत बड़ी समस्या बनेगी कि अगर ऐसा होता है पाँच किलोमीटर के दायरे में कोई भी विद्यालय ऐसा करता है या शुरुआत हो जाती है, हालांकि शुरुआत तो हो ही गई है, और इस पे अगर कायदे से पहल हो गई और तो फिर नई शिक्षक भर्ती तो बड़ी दूर की जो है एक कौड़ी नज़र आएगी कि क्या होगा क्या नहीं। तो ये रही आज की कुछ खबरें। मिलते हैं नए खबरों के साथ, तब तक के लिए आप सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद।